ये कहानी ऐसे लड़के की जुबच्पन में आनात हो जाता है जिसके देखभाल करने के लिए चाचा चाची होते हैं पर उम्र बढ़ते बढ़ते ये चाचा चाची उस छोटे से कंधे पर बोश डाल देते हैं उसे डराते धमकाते और उसे एक अंदकार भरे कमरे में कैद कर देते हैं जहां से वह अपना रास्ता चुन्ने में असफल हो जाता है कभी मस्दूरी तो कभी खल चलवाया है कभी मस्दूरी तो कभी खल चलवाया है कोड़े मार कर अपना काम करवाया है कड़ी धूप में मीलो दोड़ाया है बचा खाना कुट्थो वाला इन्होंने मुझे खिलाया है सीकर की कोई जरूरत नहीं इन्होंने मुझे चलता फिरता मुर्दा बताया है जन्म देने वाला तो गुजर गया उनकी परवरिश ने मुझे आनात बनाया है कर दो कर दो